Guys welcome back to my new blog. आपका मेरे नए ब्लॉग में स्वागत है। तो गाइस मैंने आपको अपने पिछले ब्लॉग में बताया था कि मेरे घर पे बीस पच्चीस गाय हैं और मैं कैसे उनका दिन भर में काम करती हूँ और डेली रूटीन में क्या क्या काम करती हूँ। तो गाइस चलिए शुरू करते हैं। देखिए।
तो गाइस सुबह मैं साढ़े चार बजे उठती हूँ, उठकर मैं सानी करती हूँ, क्योंकि सानी करने में भी काफ़ी टाइम लगता है, क्योंकि गाइस दो क्विंटल भूसा की सानी होती है। सानी करते हैं, उसके बाद फिर मैं जाती हूँ, दोहनी करती हूँ। मुझे ज़्यादा दोहनी करनी तो नहीं आती, लेकिन पापा ने सिखा दिया था मतलब थोड़ी बहुत। वैसे तो सारी गायों की वही करते हैं, लेकिन मैं भी कर लेती हूँ थोड़ी थोड़ी। गाइस ये देखिए, ये मेरी गाय है, एक, दो, तीन, चार बहुत सारी गाय हैं, बीस पच्चीस। देखो सारी बंधी हुई हैं, देखो वो बैठी हैं पेड़ के पास, ये यहाँ पे छपरे में बंधी हुई हैं और ये बंधी बाहर भी बंधी रहती हैं और बहुत सारी गाय हैं। हम पापा गाँव से आए थे तब से उन्नीस बीस साल, उससे उससे भी ज़्यादा से काम कर रहे हैं सब। और देखो इस छोटे छोटे बछड़े हैं गाय के और ये देखो इतनी सारी गाय सारी मेरी हैं और ये पता है ये कहीं नहीं जाती। फिर उसके बाद मैंने गोबर डाला, गोबर भी डालना पड़ता क्योंकि बहुत सारा गोबर भी निकलता है इनका, कम से कम बीस पच्चीस तसले। लेकिन मैं अकेली नहीं डालती हूँ, मेरी मम्मी डालती हैं साथ में। तो मेरी मम्मी मेरी वीडियो बना रही थी इसलिए वो नहीं डलवा रही, वरना मेरी मम्मी मेरे साथ में डालती हैं। मम्मी और हम दोनों लोग सुबह उठ के वो सब काम करते हैं, गोबर डालते हैं सब। मैं और मम्मी और पापा तीनों लोग मिलके सब काम करते हैं गाइस। उसके बाद फिर मैं, मुझे अंदर का भी काम करना, मैं अंदर गई। ये मेरा घर है छोटा सा, इसमें एक कमरा है, एक छपरा है और एक छोटा सा आँगन भी है। तो इसकी मैंने झाड़ू वाड़ू लगाई पूरे की, बहुत जल्दी लग जाती है क्योंकि छोटा सा है तो। और मैंने झाड़ू लगाई, <clears throat> झाड़ू देखो ये मेरी मम्मी आ गई बीच में गाइस। फिर उसके बाद मैंने सब्ज़ी बनाई, ये सब्ज़ी है आलू और और उसकी कौंसरे की, पता नहीं आपके लोग आप, आपके यहाँ इसको क्या बोलते होंगे मुझे नहीं पता, क्योंकि हर जगह हर सब्ज़ी का फल का अलग अलग नाम होता है। फल का तो नहीं पर सब्ज़ी का तो अलग अलग नाम होता है। हमारे यहाँ तो इसे कौंस बोलते हैं। देखिए गाइस मैंने कितनी अच्छी सब्ज़ी बनाई है और ये खाने में भी बहुत टेस्टी बनी थी, बहुत अच्छी लग रही थी, इसका स्वाद बहुत अच्छा बना था। मैं सब्ज़ी अच्छी बना लेती हूँ और रोटियाँ भी बना लेती हूँ, मैं सब कुछ कर लेती हूँ घर का काम, मैं सब पूरा काम कर लेती हूँ, बस मम्मी साथ में करवा लेती हैं, मैं मैं भी करती हूँ मम्मी। देखिए मम्मी ने उसके बाद मैंने और मम्मी ने चूल्हे पे रोटी बनाई, क्योंकि हम लोगों को ना चूल्हे की रोटी बहुत पसंद है, गैस की रोटी नुकसान करती है बॉडी के लिए, तो हम लोग गैस की कम खाते हैं। कब तब खाते हैं जब बरसात होती है ना, तो बरसात में आँगन में पानी आता है तो फिर वो चू चूल्हा भी में बिगड़ जाता है, तो फिर उसकी वजह से हम लोग नहीं बना पाते बरसात में। बरसात में हम गैस पर रोटी बनाते हैं, बाकी हम लोग सर्दियों में और गर्मियों में चूल्हे पे ही बनाते हैं। सबसे अच्छा लगता है सर्दियों में हमारे यहाँ, क्योंकि बढ़िया चूल्हा जलता है, वहीं पे हम लोग हाथ सेंकते रहते हैं, रोटियाँ भी बना लेते हैं और अच्छा लगता है मतलब ऐसे ही रोटियाँ बनाना चूल्हे पे। और बॉडी के लिए भी बहुत अच्छी होती हैं, इसलिए हम लोग चूल्हे पे ही रोटियाँ बनाते हैं। उसके बाद फिर गाइस मैं, मुझे बर्तन भी धोने थे तो चलिए देखिए देखिए इतने सारे बर्तन हैं, डब्बे में सारे में दूध जाता है। पापा दूध बांटने जाते हैं ना थोड़ी दूर घर से कुछ लोगों के यहाँ तो ये उसी के डब्बे हैं। तो फिर मैंने इसके बाद गाइस पूरे बर्तन धोए और देखिए आप इतना सारा काम तो मैंने कर ही लिया है, फिर ये बर्तन धोने हैं। अब ये बर्तन जब पूरे कंप्लीट हो जाएँगे, फिर इसके बाद टाइम लगभग ग्यारह बज गए थे दोपहर के। फिर उसके बाद मैं ना एक एक दो घंटे के लिए सो जाती हूँ, क्योंकि शाम को तीन बजे हमें फिर उठना पड़ता है सानी के लिए। तो उसके बाद फिर मैं बाहर गई, फिर मैंने अपनी एक बछिया को खिलाया, क्योंकि आज ही पैदा हुई थी। ये बहुत प्यारी है, देखने में बहुत अच्छी लगती है और बहुत छोटी सी है, क्यूट सी। तो मैं इसे खिला रही थी। इसके खिलाने के
इस बताइए आप लोगों का मेरा ये ब्लॉग कैसा लगा है। अगर आपको मेरा ये ब्लॉग अच्छा लगा हो तो please like, subscribe and share कीजिए और मेरा सपोर्ट कीजिए। मैं ऊपर वाले के भरोसे बैठी हुई हूँ। <laughs>